नमस्ते, मैं नितिन neurology sleep centre से आपके समक्ष। हम Bhastrika Pranayama का अभ्यास करने वाले हैं। Bhastrika Pranayama पहले बता देते हैं किस लिए होता है। Bhastrika Pranayama जिनको सांस से संबंधित समस्या है या जिनको खराटे आते हैं, जिनको साइनस की प्रॉब्लम है, जिनको कंठ से जुड़ी हुई समस्या है, उनके लिए काफ़ी लाभकारी होता है। जिनको एंजाइटी है उनके लिए भी काफ़ी अच्छा होता है ये। स्लीप एपनिया के लिए भी अच्छा है ये। देखिए किस प्रकार से होता है ये भस्त्रिका। एक बात का ध्यान रखिए, कभी भी आप जब भस्त्रिका करें, जिसको बीपी हाई है या फिर जिसको सांस की प्रॉब्लम सबसे अधिक है, तो किसी की देखरेख में ये प्राणायाम किया जाए। बीपी हाई वाले इसको ज़्यादा ना करें, जिनको लो है वो इसको कर सकता है। भस्त्रिका में क्या होता है, हमारा रक्तचाप बढ़ जाता है। अब देखिए आप भस्त्रिका किस प्रकार से करेंगे। सबसे पहले हम पोजीशन ले आते हैं। नॉर्मल सांस को करके हाथों को इस प्रकार से कीजिए, सांस को लीजिए, उंगलियों को खोलिए, सांस को नोज से प्रेशर से छोड़िए। ये हाथों की जो क्रिया है ये आपको करने में सहायक होगी। जब भी हम हाथ को ऊपर ले जाते हैं, सांस को लेना है, डीप ब्रीथ लीजिए, सांस को छोड़िए, एकदम से नहीं छोड़ना, प्रेशर से छोड़ना है कि आपके सामने अगर कोई तिनका भी है वो भी उड़ जाए। इस प्रकार से आपको सांस छोड़ना है। सांस को लीजिए। इसका अभ्यास आप दिन में सुबह खाली पेट कर सकते हैं। 20-20 के सेट में करना है इसका अभ्यास। 20 बार कीजिए, फिर रिलैक्स कर लीजिए, फिर 20 बार कीजिए, फिर रिलैक्स कर लीजिए। इस प्रकार से आपको ये सेट 20-20 की रिदम में करना है। फिर से देखिए किस प्रकार से होगा। हाथों को इस प्रकार से कीजिए, सांस को लीजिए, नोज से ही सांस जाएगा और नोज से ही छूटेगा। माउथ का कोई रोल नहीं है, माउथ ओपन नहीं होगा जब तक आप भस्त्रिका कर रहे हैं। फिर से देखिए, जिनको हाथों में समस्या है, हाथ नहीं ऊपर उठा सकते, वो हाथों को नीचे करके सिद्धासन में बैठ के बैक को स्ट्रेट करके इस प्रकार से भी कर सकते हैं। आपको अपने लंग्स का दबाव महसूस होना चाहिए कि आप जब भी आप इस Bhastrika को करें तो आपको लंग्स का दबाव महसूस होगा कि आपके लंग्स में कितना दबाव, आपके लंग्स कितना खुल रहे हैं। हमेशा जब भी कोई प्राणायाम करे या कुछ भी करें तो आपको हमेशा अपनी बैक को स्ट्रेट रखना है, इस बात का ध्यान रखें। अति ओम शांति।